Hi guys, back to my channel. मैं आशा janvi family blog में आप सबकी बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बात करने वाली हूँ मनी प्लांट के बारे में। मनी प्लांट क्यों लगाते हैं घर पे, क्यों लगाया जाता है, इसके बारे में बहुत सारी जानकारी लेते हैं। तो गाइस, मैं सबसे पहले बताने वाली हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन की प्रेस कर दीजिए ताकि सारी नोटिफिकेशन आती रहेगी। तो मनी प्लांट लगाने से घर में धन की वर्षा होती है, सुख शांति बनाकर रखते हैं, आपके जीवन में खुशियाँ लाते हैं, आपके जीवन में दुखों के सामना नहीं करना पड़ता है, आपके जीवन में काफ़ी सारे लाभ होते हैं, आप काफ़ी ऊंचे पद पर जा सकते हैं, आपकी घर में खूब उन्नति रहेगी, खूब पैसे की कभी कमी नहीं होएगी। और ये लक्ष्मी के रूप माना जाता है मनी प्लांट, और इसको काफ़ी सारे लोग पूजा भी करते हैं मनी प्लांट को। और मनी प्लांट लगाने से एकदम उसकी खासियत भी जान लेते हैं। मनी प्लांट को लगाएं तो मिट्टी में लगाएं या फिर बोतल में लगाएं, इसके लगाने से और इसको काफ़ी सारे उन्नति होती है, जीवन में काफ़ी सारे खुशियाँ लाते हैं। और मनी को देखभाल करने में भी हम लोगों की बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है और बहुत अच्छा शुभ माना जाता है मनी प्लांट। तो मनी प्लांट को कैसे लगाना चाहिए, तो मनी प्लांट को आप कहीं से भी लाएं, कटिंग करके लाएं तो कटिंग करके बोतल में लगाएं या फिर मिट्टी में लगाएं, गमले में। अगर गमले में लगाते हो तो आप दो गुमती चक्र डाल दें जड़ों में मनी प्लांट के, तो काफ़ी सारे आपके घर में सुख शांति रहेगी, धन की वर्षा होएगी। गुमती चक्र लक्ष्मी की वास होती है और गुमती चक्र से काफ़ी ज़्यादा हमें जो है फ़ायदा और लाभ मिलती है। गुमती चक्र एकदम लक्ष्मी की वास होती है और उसके नीचे डालने से काफ़ी धन की वर्षा होती है, उसके घर में सुख समृद्धि पाई जाती है, धन की कमी नहीं होती है, काफ़ी सारी खुशियाँ ही खुशियाँ नज़र आते हैं। तो ज़रूर लगाना चाहिए मनी प्लांट। मनी प्लांट आप छत पे लगाएं या फिर अंदर में लगाएं, बेडरूम में कभी ना लगाएं, बेडरूम में अच्छा शुभ नहीं माना जाता है। और आप बाहर वाले हॉल में लगाएं या कहीं आप सेफ जगह पे ही लगाएं। और मनी प्लांट को कहाँ रखना चाहिए, मनी प्लांट को किस तरफ लगाना चाहिए, मनी प्लांट को दक्षिण और पूर्व दिशा में लगाने से शुभ माना जाता है। तो गाइज, आपको दक्षिण और पूर्व दिशा में लगाने से, इस तरीके से लगाने से आप काफ़ी सारे धन की प्राप्ति कर सकते हैं, आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आ सकती है। और कभी भी आपकी कोई चीज़ों की दुखों के सामना नहीं करना पड़ेगा, आप ऊंचे पद पे जा सकते हैं, बैठ सकते हैं, आपके जीवन में खूब उन्नति रहेगी, काफ़ी सारे ऊंचे लेवल पे आप पहुंच सकते हैं। मनी प्लांट की ये भी खासियत है, कभी भी नीचे की तरफ नहीं होना चाहिए। नीचे की तरफ होते हैं तो मतलब अच्छा नहीं माना जाता है। मनी प्लांट इस तरीके से नीचे की तरफ नहीं आना चाहिए। अगर मनी प्लांट आपके घर में काफ़ी ज़्यादा जो है ग्रोथ आ गया तो खूब अच्छी बात है, आपके जीवन में खूब ज़्यादा धन की वर्षा होएगी। और मनी प्लांट को हमेशा नीचे की तरफ है तो मनी प्लांट को मनी प्लांट को ऊपर की तरफ एक धागा या डोरी ले ले, उसको ऐसे ऊपर लटका दे, ऊपर की तरफ चढ़ा दे, तो काफ़ी ज़्यादा आप ऊपर की तरफ तरक्की कर सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगी। आप ऑफिस में हैं तो ऑफिस में भी लगा सकते हैं और दुकान पे है तो दुकान पे भी लगा सकते हैं। कभी भी मनी प्लांट को घर से बाहर नहीं लगाना चाहिए, मनी प्लांट को घर के बाहर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि अंदर में लगाए तो अंदर में ही पैसे की आने की क्षमता होती है और प्रवेश तो अंदर में ही होती है। तो मनी प्लांट को हमेशा बाहर नहीं लगाना चाहिए, मनी प्लांट को अंदर में ही लगाना चाहिए। और मनी प्लांट को कभी भी बाहर लगाए तो एक बात की ध्यान है ग्राउंड में, तो मनी प्लांट की एक बात की ये भी ध्यान रखिए कि चोरी ना करे, कोई चुरा करके मनी प्लांट की आपकी ले जाएगा तो काफ़ी ये शुभ नहीं माना जाता है। ये धन की प्रतीत है, धन की हम इसको लक्ष्मी माना जाता है। तो मनी प्लांट को अच्छे से देखभाल करें और चोरी से बचाएं। अगर आपको मनी प्लांट घर पे लगाने का मन करता है, दिल करता है, नहीं है तो आप कहीं किसी आसपास से, किसी पार्क से ला कर के आप पूछ के लाएं, तो अगर वो दे दे तो ठीक है, लगा सकते हो, नहीं तो कहीं से भी नर्सरी से लेकर के आप आ सकते हो और लगा सकते हो। कभी भी आप नर्सरी से लाइए लगाइए तो बुधवार के दिन शुभ माना जाता है, बुधवार के दिन और अच्छा दिन पाया जाता है, उस दिन लगाए तो ज़्यादा अच्छी बात है। अगर आपकी दिल सच्ची है, भाव है दिल में, कोई चीज़ के वो नहीं है, तो आप कभी भी लगाएं, सारे दिन अच्छे ही हैं। दिल साफ़ होनी चाहिए और कटिंग करके ही आप लगाएं तो बोतल में भी लगा सकते हैं, चाहे फिर उसमें लगाएं मिट्टी में तो गोमती चक्र दो डाल दे। और कभी भी हमेशा उसको देखभाल भी करनी चाहिए। अगर उसमें पानी दे, दे रहे हैं मनी प्लांट में तो उसमें गाय की दूध थोड़ा सा ज़रूर मिला के डाल दे, तो आपकी धन की उन्नति उन्नति होएगी, धन की वर्षा ही वर्षा होगी। और मनी प्लांट लगाने से आपके जीवन में खुशियाँ रहेगा, सुख शांति रहेगा। आपकी अगर आपकी घर में किसी भी परिवार को लड़ाई झगड़ा नहीं होएगी, एकदम सुख शांति बनाए रहेगी। जिनके घर में सुख शांति बनाए रखते हैं उनके घर में महालक्ष्मी की एकदम कृपा ही कृपा बनी होती है, सुख शांति रहती है और उनके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ रहती हैं। तो आप किसी तरीके से मनी प्लांट लगा सकते हैं और मनी प्लांट काफ़ी अच्छा शुभ माना जाता है। मनी प्लांट को आप कहीं भी जाए तो मनी प्लांट को देख के जाए तो काफ़ी सारे अच्छा शुभ माना जाता है, इसकी जीवन में खुशियाँ लाते हैं। तो आप मनी प्लांट जिनके घर पे नहीं है तो आप किसी भी नर्सरी से परचेस कर सकते हैं, ला सकते हैं और अपने जीवन में खुशियाँ ढूंढ सकते हैं। देखिए, कोई भी इंसान अपनी कर्मों करने से ही, अपनी सफलता करने से ही अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं और लाभ पाते हैं। तो एक बात की और मनी प्लांट के देख ले लाभ, क्योंकि।
अगर आपकी मनी प्लांट सूख रहे हैं या वाइट पत्ते हो रहे हैं या पीले पत्ते हो रहे हैं तो उसको ज़रूर कटिंग करके ही हटाएं, हाथों से ना तोड़ें, क्योंकि ये लक्ष्मी की बास मानी जाती है, प्रतीत मानी जाती है। और इसको हमेशा ये देखें कि मनी प्लांट की ये चीज़ है, ये ग्रोथ काफ़ी हरा भरा हो तो बहुत अच्छी बात है। आपके घर में दो चार पेड़ ज़रूर लगाना चाहिए, हरी भरी रहे तो जितनी हरा भरा रहेगा तो उतनी अच्छी शुभ मानी जाएगी। और जितनी देख रहे हैं आपने, मैंने एक काफ़ी सारे मनी प्लांट लगा चुकी हूँ, ये ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा है तो ये अच्छी लग रही है मनी प्लांट। और मैंने बोतल में ही लगाया है, काफ़ी सारे मैंने छत पे लगाया है, तो इसकी काफ़ी सारे ग्रोथ है और इसकी काफ़ी एकदम तो पॉजिटिव भी रहते हैं। और इसको हम सेवा करते हैं, देखभाल करते हैं तो हमारे को एलर्जी मिलती है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। घर में एक पौधा ज़रूर होना चाहिए कि हमें उनकी सेवा करें और एकदम अच्छा शुभ माना जाता है। कि आप सबकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं कुछ नई वीडियो के साथ।